हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं सी चंचल आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel SRTC legal help Hindi में। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अगर आप भी अपनी रिटर्न भर रहे हैं और उसमें एक्सेल के थ्रू रिटर्न भरते हुए आपको यहाँ पर इश्यू आ रहा है, इस तरीके का एरर शो हो रहा है, तो इस एरर को कैसे दूर किया जा सकता है, आज की इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस तरह की यूनिक वीडियोस के लिए। और अगर आपको कहीं स्टाइल दिक्कत आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको किस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है। तो देखिए यहाँ पर देखिए जब मैं यहाँ पर सेव जेएसएन कर रही हूँ तो ये एरर शो हो रहा है। तो इस एरर को अब हम दूर करते हैं। उसके लिए पहले हम एक्सेल को बंद कर देते हैं। यहाँ पर यहाँ पर आपको सर्च करना है, क्या सर्च करना है देखिए, टर्न विंडोज फीचर्स ऑन और ऑफ, तो इस पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर। इसके बाद देखिए आपके सामने इस तरीके से विंडो ओपन होगी। इसमें देखिए जो फर्स्ट है इस पर आपको यहाँ पर प्लस पर देखिए जो प्लस का सिंबल है इस पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। प्लस का सिंबल जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन शो होंगे। इन दोनों पर आपको देखिए चेक बॉक्स पर टिक करना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पर ओके करना है। बट देखिए आपको कोई और फीचर यहाँ पर नहीं छेड़ना, सिर्फ जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा नेट फ्रेमवर्क 3.5, इसमें आपको टिक करके यहाँ पर दोनों ऑप्शंस को टिक करना है, देन ओके करना है। अब देखिए ओके करते ही इस तरीके से विंडो ओपन होगी। लेट्स अपडेट, देखिए Windows update download the files for you, तो देखिए इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब देखिए आपकी यहाँ पर फाइल्स डाउनलोड हो रही हैं, जो भी रिक्वायर्ड है। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। इस तरीके से मैसेज शो होगा, Windows complete the requested changes, then close करना है आपको। देखिए आपको यहाँ पर क्रोम ओपन करना है, आपको सर्च करना है dot net F X three sixty five dot com. देखिए आपको ये टाइप करना है dot net F X three sixty five dot com और ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। देन आपको सर्च करना है यहाँ पर। अब देखिए आपके सामने जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा Microsoft dot net framework three point five, इस पर आपको क्लिक करना है। ये विंडो ओपन होगी, इसमें देखिए आपको नीचे आना है। देखिए यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए डाउनलोड सिलेक्ट कर लीजिए कहाँ पर आप इसे सेव करना चाहते हैं, देन ये डाउनलोड हो जाएगी हमारी फाइल। अब इस फाइल को रन कर लीजिए। देखिए यहाँ पर आपको येस करना है, do you want to allow this app to make app changes. Minute के लिए वेट करना है, फिर आप अपने सिस्टम को रीस्टार्ट करना है आपको। सिस्टम मैंने रीस्टार्ट कर लिया है। अब आप अपनी एक्सेल फाइल खोलिए और उसमें दोबारा जेएसएन बनाने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर अब सेव जेएसएन कर रही हूँ और देखिए सक्सेसफुली यहाँ पर जेएसएन क्रिएट हो गई है। तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप उस एरर को यहाँ पर इजीली हटा सकते हैं, वो भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप घर बैठे खुद कर सकते हैं। तो यह वीडियो आपके लिए किस तरीके से हेल्पफुल रही हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऐसे ही हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिएगा। अब हमारी अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।